नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है क्या आपने कभी ये सोचा है कि भारतिय टीम क्रिकेट के मैदान पर नेले रंग की ही जर्सी पहन कर क्यों तरती है आईए हम आपको इसके पीछे की कहानी बताते हैं 1980 के दशक के दवरान भारतिय टीम ने चमकीले नेले लाइट ब्लू रंग को अपने प्राइमरी रंग वपीले रंग को सीकंडरी रंग के रूप में चुना इसके बाद से भारतिय टीम ने लगातार इसी रंग को अपनी ड्रेस में तरजीह दी बहराल अगर इन सालों में भारतिय टीम के ट्रेट के पैटरन पर नजने दवडाएं तो हर ट्रेट में नेला रंग मुख्य रंग के रूप में चर्सी में रहा है वहीं पीले रंग का भी भारतिय टीम की जर्सी के साथ 2008 तक कोई न कोई कनेक्शन जरूर रहा है यहां तक कि 1999 विश्व कप में भी भारतिय टीम की यूनिफॉर्म में नेले रंग के साथ सेकेंडरी कलर के रूप में पीले रंग का ही इस्तेमाल किया गया था लेकिन 1990 के ही दशक में प्राइमरी कलर के रूप में नीले और सेकेंडरी कलर के रूप में पीले रंग के साथ ट्राई कलर तिरंगे के रंगों को बदलने के कई प्रयोग किये गए साल 2000 के बाद पीला रंग जर्सी में लिखे इंडिया नाम तक ही सीमित रह गया और 2007-2008 के बाद से पीला रंग भारती टीम की जर्सी से पुरी तरह से गायब हो गया लेकिन इस बीच टीम इंडिया की ड्रेस का कलर नीला जरूर रहा इसका कारण नेशनल फ्लैक का कलर है हमारे जंडे में कुल तीन कलर केसरिया, सफेद और हरा है क्योंकि केसरिया रंग राजनीतिक पार्टियों से जुड़ा हुआ है इसलिए रिजेक्ट हो गया सफेद रंग से मैदान में वीज्वल इंपेक्ट होता है और हरा रंग पहले से ही पाकिस्तान इस्तेमाल कर चुका था लेकिन चौथा रंग ब्लू हमारे अशोग चक्र का रंग भी है जो कपड़ों के लिए सबसे बढ़िया है इसलिए इतने सालों से वैसे तो स्पांसर बहुत बदले लेकिन निला रंग जस्का तस रहा और उम्मेद भी यही है कि टीम इंडिया की निली जर्सी की परंपरा यूँ ही बरकरार रहेगी